जय हिंद दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए बहुत ही खास वीडियो। और इस खास वीडियो में खास यह चीज़ है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि इस वीडियो में मैं वो प्रोसेस बताऊंगा यदि आप अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड के संग लिंक करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो ये दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अभी का जो समय है, इस समय में आपको अपने आधार कार्ड को अपने हर डॉक्यूमेंट से लिंक करके रखना पड़ेगा, है ना। जैसे कि आधार कार्ड को लिंक करना कंपलसरी है अपने राशन कार्ड से, अपने वोटर कार्ड से, अपने पैन कार्ड से। जो लोग आईटीआर फाइल करते हैं उनका आधार कार्ड के संग पैन कार्ड लिंक होगा ही होगा, ठीक है ना, क्योंकि उसके बगैर वो आईटीआर फाइल नहीं कर पाएंगे। लेकिन हाँ, जिन लोगों को, जिन लोग, जो लोग आईटीआर फाइल नहीं करते हैं तो उनको अपना आधार कार्ड अपने पैन कार्ड से लिंक करके रखना बहुत ही कंपलसरी है, क्योंकि किसी भी वक्त इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। उस प्रोसेस को भी जान के रखना चाहिए जिसके माध्यम से आप ये कर पाएंगे। और प्रोसेस एक बार जान गए उसके बाद आप घर में भी अपने सिस्टम के माध्यम से, लैपटॉप के माध्यम से, डेस्कटॉप के माध्यम से या मोबाइल फ़ोन से भी आप किसी भी ब्राउज़र को ओपन करके आप इसको, इस प्रोसेस को कर सकते हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही छोटा प्रोसेस है, ठीक है। तो आइए हम लोग प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे चैनल के माध्यम से वीडियोस को देख रहे हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कर लें, क्योंकि ऐसे ही गुरुत्वपूर्ण वीडियोस का notification आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे यदि आप चैनल को Subscribe करते हैं। तो इग्नोर ना करिए, चैनल को जरूर Subscribe कर लें, क्योंकि बहुत सारे अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो आइए हम लोग प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग सर्च इंजन में सर्च इंजन को ओपन करेंगे, उसमें सर्च करेंगे। क्या सर्च करेंगे? Triple W dot income tax dot gov dot in. ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी जाकर डायरेक्टली इस पेज में आ सकते हैं। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद हम एंटर पे प्रेस करेंगे तो देखिए हमारे पास इनकम टैक्स का जो ऑफिशियल वेबसाइट है ई फाइलिंग का, वो हमारे सामने ओपन हो गया, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे हल्का सा हम लोग क्या करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद हमारे हमें एक ऑप्शन मिलेगा our services. देखिए बड़ा करके लिखा हुआ our services. इसमें हमको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, लेकिन हर ऑप्शन से हमें हर ऑप्शन की ज़रूरत हमें नहीं है, हमें सिर्फ क्या है उस ऑप्शन की ज़रूरत है जिससे हम अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड के संग लिंक कर सकें। तो वो ऑप्शन है number second, link Aadhaar with PAN. इस पर हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए लोडिंग होने के बाद एक पेज ओपन होगा स्क्रीन पे। देखिए यहाँ पे दिया हुआ Link Aadhaar, Link Aadhaar, ठीक है। उसके बाद आपको पैन नंबर देना पड़ेगा, आधार नंबर देना पड़ेगा, name as per Aadhaar, mobile number. उसके बाद I agree to valid my Aadhaar details. यदि आपके आधार कार्ड पे केवल बर्थ है, मतलब जो ईयर होता है ना, ईयर ऑफ बर्थ है, मतलब जन्म का सिर्फ साल है, मतलब जैसे 1993 है, 1994 है, मतलब डेट और मंथ नहीं लिखा हुआ है, तो उस सिनेरियो पे आप इसको चेक करेंगे, अदरवाइज पे चेक करके Link Aadhaar पर क्लिक करेंगे। मैं दिखाता हूँ, ये देखिए मैं पैन नंबर यहाँ पे देता हूँ, उसके बाद आधार नंबर, पैन नंबर देंगे, उसके बाद आधार नंबर, उसके बाद नेम एज पर आधार, आधार पे जो नाम रहेगा वो नाम देंगे। उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद देखिए I agree to valid my Aadhaar details, ये मेरा सब सब सही है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, नॉर्मली करने के बाद Link Aadhaar पर क्लिक करेंगे। यदि आपका नहीं लिंक रहेगा तो यहाँ पे लिंक हो जाएगा, यदि आपका लिंक ऑलरेडी रहेगा तो आपको ऐसा दिखेगा, your PAN is already link to given Aadhaar, मतलब मेरा आधार लिंक है तो हमें लिंक करने की जरूरत नहीं है। यदि नहीं है तो ये हो जाएगा। प्रोसेस बिल्कुल यही है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप अपने आधार कार्ड को अपने पैन कार्ड नंबर से लिंक कर पाएंगे, ठीक है। बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल सही तरीका मैंने आपको बता दिया। यदि अभी तक आपने लिंक नहीं किया है तो कर लें, कुछ ही दिन में आपको ज़रूरत पड़ने वाली होगी या फिर बहुत ही कंपलसरी है तो आप कर लेंगे, है ना। तो कर लेने से अच्छा ही रहेगा। तो आप अभी तक लिंक अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक नहीं किए होंगे तो इस प्रोसेस के माध्यम से कर लेंगे। तो वीडियो कैसा रहा दोस्तों हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और हाँ, अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपना सपोर्ट हमारे चैनल पर बरकरार रखें। वीडियोस हमारे चैनल के माध्यम से देखें तो वीडियो से लाभान्वित होइए, सीखिए, सिखाइए, लोगों को बताइए। और हाँ दोस्तों, लेकिन चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। चैनल को ज़रूर Subscribe कर दिए, कर दीजिए ज़रूर से ज़रूर, क्योंकि आने वाले वीडियोस के notification आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलेंगे अगले गुरुत्वपूर्ण वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thank you very much. जय हिंद दोस्तों, जय हिंद।